वेलकम बैक गाईज टू प्रिया समधान आज मैं आपको पीपल के पत्ते का एक ऐसा टोटका बताने जा रही हूँ जिससे आपका पर्स और आपकी तिजोरी कभी भी खाली नहीं रहेगी उसमें सदा ही महालक्षमी का आगमन बना रहेगा तो चलिए गाईज शुरू करते हैं शास्त्रों में पीपल का पौधा एक ऐसा पौधा माना जाता है जिस पर तृदेवों का आशिवात बना हुआ होता है विशेश कर पीपल के पौधे में भगवान श्री हरी विश्नु का आशिवात माना जाता है इसलिए जिस घर में पीपल का पत्ता होता है उस घर में कभी भी धन्धानने की कमी नहीं होती तो आज मैं आपको वो टोट का बता रहे हूं तो शनिवार के दिल पीपल का एक पत्ता तोड़ें वह उसे गंगा जल से धोकर उसकी उपर हल्दी के घोल से अपने हाथ की अनामिका उंगली से रीम लिखकर उसे धूप दीप दिखा कर अपने पर्स में रखें मात्र इतना आपको करना है इसे आपको हर शनिवार को बदलते रहना है मात्र आप इतना करके इस पीपल की पत्ते को अपने पर्स या अपनी तेजोरी में रखें और हर शन्वार इसे नियुमित रूप से बजलते हैं मात आपको इतना ही करना है और आप खुद गौर करेंगे कि आपके पर्स पर आपकी तिजोल पर माता मालक्षमी की विशेश क्रपाव बनने लगेगी और आपका पर्स कभी खाली नहीं रहेगा तेंक युब खाली नहीं रहेगा